Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज की वीडियो का टॉपिक है Neighbouring Countries Of India. इस वीडियो में हम भारत के जो पड़ोसी देश हैं, जो Neighbouring Countries हैं, उनसे रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। सभी Neighbouring Countries के बारे में हम डिटेल्स में जानेंगे। जो भी देखिए आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, उन सभी को हम आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें कि इंडिया जो है कौन से कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है। तो आप सभी जानते हैं कि इंडिया जो है एशिया कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है। इंडिया की टोटल नाइन Neighbouring Countries हैं, जिसमें से सात जो हैं वो टेरेस्ट्रियल बॉर्डर शेयर करती हैं, यानी सात जो हैं स्थलीय सीमा से जुड़ी हैं और दो कंट्रीज जो हैं वो वाटर बॉर्डर कनेक्ट करती हैं। वाटर बॉर्डर कनेक्ट करती हैं, याद रखेंगे दो कंट्रीज़, और सात जो है वो स्थलीय यानी जो लैंड सीमा है, याद रखें अगर हम आसान भाषा में बोलें तो लैंड सीमा यानी जो स्थलीय सीमा है उसको शेयर करती हैं। तो सात कौन-कौन सी कंट्रीज़ हैं वो? तो देखिए पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, म्यांमार, बांग्लादेश। ये सात कंट्रीज़ हैं जिनका जो है टेरेस्ट्रियल बॉर्डर जो है इंडिया के साथ में शेयर होता है या इंडिया के साथ में, अ, जो है लगता है, कनेक्ट होता है। अब इनको हम कैसे याद रख सकते हैं? तो ये सात टेरेस्ट्रियल जो बॉर्डर Neighbouring Countries हैं उनको याद करने के बहुत ही आसान ट्रिक है, जिसमें आप याद कर सकते हैं बचपन एमबीए। तो बस सिंपल आप याद रखें बचपन एमबीए। ब से देखिए बांग्लादेश, च से चाइना, प से पाकिस्तान, न से नेपाल, एम से म्यांमार, बी से भूटान और ए से हो गया अफगानिस्तान। इस तरीके से आप बहुत ही शॉर्ट तरीके से इन सातों के सातों कंट्रीज़ को याद कर सकते हैं। तो ये ट्रिक ज़रूर याद रखिएगा, इजी भी है देखिए बहुत, और इससे कोई दिक्कत भी नहीं होगी। वैसे आप डायरेक्टली भी इन चीज़ों को याद कर सकते हैं, लेकिन अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप ट्रिक की हेल्प ज़रूर लें। दो जो वाटर बॉर्डर कंट्रीज़ हैं जिनके साथ में वाटर बॉर्डर लगता है भारत का, वो है श्रीलंका और मालदीव। सिक्सटीन स्टेट और दो यूनियन टेरिटरीज जो हैं वो Neighbouring Countries के साथ में बॉर्डर शेयर करती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये भी याद रखिएगा कि जलीय सीमा किस किस से लगती है, श्रीलंका और मालदीव से। अब एक लिस्ट देख लेंगे। यहाँ पे देखिए एक पूरी ये लिस्ट है, इसमें दिखाया गया है कि कंट्रीज़ उसके साथ कितना किलोमीटर शेयर होता है बॉर्डर और किस यूटी या कितने जो है वो स्टेट्स के साथ में बॉर्डर शेयर होता है। ये जो लिस्ट है फ्रेंड्स, ये आपको एज इट इज़ ध्यान रखनी है और ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है।
सबसे पहले देखिए, अगर बात करें अफ़गानिस्तान की, तो अफ़गानिस्तान के साथ भारत का 106 किलोमीटर का बॉर्डर जो है, मतलब टोटल जो बॉर्डर लेंथ है वो 106 किलोमीटर की है। और किसके साथ में बॉर्डर शेयर होता है? लद्दाख यूनियन टेरिटरी के साथ। उसके बाद बांग्लादेश की बात करते हैं तो बांग्लादेश के साथ देखिए इंडिया का सबसे बड़ा बॉर्डर शेयर होता है। या ये क्वेश्चन बन सकता है कि सबसे बड़ी जो बॉर्डर लेंथ है वो किस या किस कंट्री की है जो कि इंडिया के साथ में लगती है, तो याद रखेंगे सबसे बड़ी सीमा की लंबाई है बांग्लादेश की 4096.7 किलोमीटर। अब बात करें कितने स्टेट्स के साथ में बॉर्डर लगता है, पाँच, वेस्ट बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा एंड असम। ये आपको याद रखनी है सभी स्टेट। ये कैसे याद रख सकते हो? मैप याद रख लीजिए। एक बार अगर आपने मैप को अच्छे से स्टडी कर लिया तो ये रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इनको मैप से ही याद कर पाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं फ्रेंड्स भूटान। भूटान के साथ भारत का 699 किलोमीटर बॉर्डर लगता है। अब कौन-कौन से देखिए स्टेट के साथ में लगता है, वेस्ट बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश एंड असम। इसके बाद देखिए चाइना, चाइना के साथ में लगता है 3488 किलोमीटर का बॉर्डर, जिसमें से एक देखिए यूटी है लद्दाख, बाकी स्टेट है देखिए हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम एंड अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट कौन सी कंट्री है? म्यांमार। म्यांमार के साथ भारत का बॉर्डर लगता है 1643 किलोमीटर का, जिसमें स्टेट्स हैं अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम एंड मणिपुर। नेपाल के साथ में भारत का बॉर्डर शेयर होता है 1751 किलोमीटर और स्टेट कौन-कौन सी हैं? Bihar, Uttarakhand, U-, UP, Sikkim and West Bengal. Pakistan के साथ में बॉर्डर लगता है 3322 किलोमीटर और जिसमें देखिए दो तो यूटी हैं, जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख, बाकी देखिए पंजाब, राजस्थान एंड गुजरात। तो ये सभी बॉर्डर किसके साथ में लगते हैं? ये सभी स्टेट के बॉर्डर लगते हैं पाकिस्तान के साथ। तो इसको अच्छे से याद रखें, इसको याद करने के लिए मैप का ज़रूर यूज़ करें फ्रेंड्स, बहुत इजी हो जाएगा आप सभी के लिए इन सभी को याद करना। अब बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चन में भी जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आते रहेंगे उनको भी लेते चलेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, how many neighbouring countries are there in India. यहाँ देखिए टोटल पूछा गया है, कोई ऐसे नहीं पूछा कि टेरेस्ट्रियल बताएं या वाटर बॉर्डर जिनके साथ शेयर होता है। आपको टोटल नेबरिंग कंट्रीज़ बतानी है, तो टोटल की बात होगी तो आंसर कितना आएगा? नाइन। नाइन कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं? Afghanistan, Pakistan, Bangladesh, Myanmar, Bhutan, China, Nepal, Sri Lanka and Maldives. तो नो है इंडिया की नेबरिंग कंट्रीज़।
Next, how many states and UT of India share borders with neighbouring countries? Bharat के कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की सीमाएं पड़ोसी देश से लगती हैं? तो टोटल कितने हैं, हमने पहले भी कवर किया है, 16 स्टेट्स हैं और दो हैं यूटी। दो यूटी में से कौन-कौन सी हैं? लद्दाख और जम्मू कश्मीर। और 16 स्टेट कौन-कौन सी हैं देखिए, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, असम, वेस्ट बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, राजस्थान एंड गुजरात। तो ये हमारी हो गई 16 स्टेट और दो यूटी हैं लद्दाख और जम्मू कश्मीर। अब बांग्लादेश से रिलेटेड क्वेश्चंस के ऊपर बात करेंगे। तो, तो पहला क्वेश्चन है, what is the length of the border of India and Bangladesh? Bharat और बांग्लादेश का जो बॉर्डर है, सीमा है, उसकी लंबाई कितनी है? लंबाई है 4096.7 किलोमीटर और सबसे लंबी है ये लेंथ, ठीक है, सभी Neighbouring Countries में से। अगला, Bangladesh share its border with how many states of India? Bangladesh की सीमा भारत के कितने राज्यों से लगती है? तो टोटल 5 राज्यों के साथ में लगती है। 5 कौन-कौन से हैं देखिए, वेस्ट बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, असम एंड मिजोरम। देखिए मैप में अगर हम देखना चाहें तो बहुत इजी देख सकते हैं। आप देख सकते हैं ये बांग्लादेश है, बांग्लादेश के साथ यहाँ देख सकते हैं ये लग रहा है वेस्ट बंगाल, जो कि सबसे बड़ा बॉर्डर वेस्ट बंगाल का लगता है। उसके बाद देखिए हमारा किधर, इधर हमारा आ गया है ये मेघालय। ओके, नेक्स्ट याद रखेंगे त्रिपुरा स्टेट हो गया, इसका बॉर्डर लगता है। और असम का बॉर्डर भी यहाँ से शेयर हो रहा है, आप देख लीजिए फिर से ये असम का बॉर्डर है जो लग रहा है बांग्लादेश के साथ में, एंड मिजोरम। तो मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, असम और ये हो गया आपका वेस्ट बंगाल। ये बॉर्डर किसके साथ लग रही हैं? बांग्लादेश, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आप इस तरीके से मैप में देखेंगे तो इजीली याद हो जाएंगे। जैसे अभी ये नेपाल का देख आएगा तो यहाँ देखिए नेपाल है, तो जितनी स्टेट टच हो रही नेपाल से वो सभी बॉर्डर शेयर कर रहे हैं नेपाल से। ओके, ये पाकिस्तान है, अफगानिस्तान। तो इस तरीके से मैप को अच्छे से स्टडी ज़रूर करें। अगला question, which country has the longest border with India? Bharat के साथ किस देश की सीमा सबसे लंबी है? तो मैंने आपको बताया था कि सबसे बड़ा बॉर्डर जो लगता है भारत का वो बांग्लादेश से लगता है। Next, what is the name of the currency of Bangladesh? Bangladesh की मुद्रा क्या है? तो बांग्लादेश की मुद्रा है टका। Next, when did Bangladesh become an independent parliamentary democracy? तो बांग्लादेश एक स्वतंत्र संसदीय लोकतंत्र कब बना? आंसर इलेवेंथ जनवरी 1972। अगला है what is the capital of Bangladesh? तो बेसिक बेसिक से देखिए क्वेश्चंस हैं ये कि करेंसी क्या है, कैपिटल क्या है, कब आज़ादी मिली, तो इस तरीके से बेसिक क्वेश्चंस भी हमें याद रखने हैं। बांग्लादेश की राजधानी है ढाका।
What is the official name of Bangladesh? Bangladesh का ऑफिशियल नेम क्या है? People's Republic of Bangladesh. Next, what is the name of the national temple of Bangladesh? Bangladesh का राष्ट्रीय मंदिर का नाम क्या है? तो राष्ट्रीय मंदिर का नाम है ढाकेश्वरी टेम्पल, जो कि ढाका में है। Next, what is the name of the parliament of Bangladesh? Bangladesh की संसद का नाम क्या है? तो बांग्लादेश की संसद का नाम है जातीय संसद। ठीक है, ये क्वेश्चन ऐसे ही बन जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पार्लियामेंट के नाम भी पूछ लेते हैं एग्जाम में, तो पार्लियामेंट का नाम है जातीय संसद। अगला question, when did Bangladesh get independence from Pakistan? Bangladesh को पाकिस्तान से आज़ादी कब मिली? कब मिली? तो याद रखेंगे 1971 में। Next, has a land border with Bangladesh? Bangladesh के साथ में एक भूमि सीमा किस किस की लगती है? तो एक तो देखिए स्थलीय सीमा भारत के साथ बनाता है, लेकिन दूसरी सीमा म्यांमार के साथ भी लगती है, इसलिए आंसर होगा इंडिया एंड म्यांमार। अगला question, by what name is the river Ganga known in Bangladesh? Ganga नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जानते हैं? तो गंगा नदी बांग्लादेश में जानी जाती है पद्मा के नाम से। Very important question. Next, which Indian state is surrounded by Bangladesh on three sides in the north, south and west? तीन तरफ से देखिए, तीन तरफ से इस तरीके से बांग्लादेश के साथ में कौन सा स्टेट घिरा है? तो अगर आप मैप में थोड़ा सा ध्यान देते, बांग्लादेश के बिल्कुल तीन साइड जो है बॉर्डर शेयर किसका होता है? त्रिपुरा राज्य का। Next, what is the first integrated check post on the Indo Bangladesh border? Bharat Bangladesh सीमा पर जो पहला देखिए चेक पोस्ट है वो कौन सा है? तो पहला चेक पोस्ट है Agartala integrated check post. Next, which of these trains between India Bangladesh has started from first June 2022? अभी देखिए रिसेंट ही पिछले साल ही भारत और बांग्लादेश के बीच में कौन सी ट्रेन शुरू हुई है? तो ट्रेन का नाम है Mitali express. Next question, which highway connects India with Bangladesh? कौन सा राजमार्ग भारत को बांग्लादेश से जोड़ता है? तो कौन सा राजमार्ग है? N H one hundred twelve. Next, by whom was the national flag of Bangladesh designed? Bangladesh का राष्ट्रीय ध्वज ये डिज़ाइन किसके द्वारा किया गया था? आंसर, आंसर है कमरुल हसन।
Next, by what name is Ganga known is Bangladesh? Bangladesh में गंगा को पद्मा के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, in Bangladesh the combined stream of Ganga and Brahmaputra is known as. Ganga और ब्रह्मपुत्र की जो संयुक्त धारा है इसे बांग्लादेश में किस रूप से कहा जाता है? तो बांग्लादेश में कहते हैं इसे मेघना। अगला question, there is a dispute between India and Bangladesh over the sharing of water of which river? Bharat और बांग्लादेश के बीच किस नदी के जल को साझा करने के लिए को लेकर विवाद है? तो कौन सी रिवर है? तीस्ता रिवर। तो ये सारे क्वेश्चन बांग्लादेश कंट्री से रिलेटेड हो गए। अब बात करेंगे चाइना से। सबसे पहला बेसिक सा क्वेश्चन कि चाइना के साथ में कितनी बॉर्डर लाइन भारत की लगती है, यानी सीमा रेखा की लंबाई कितनी है? 3488 किलोमीटर। सेकंड क्वेश्चन है कि कितनी यूटी और कितने स्टेट्स का बॉर्डर शेयर होता है चाइना के साथ। चाइना के साथ टोटल पाँच स्टेट और यूटी का बॉर्डर शेयर होता है। कौन कौन सी देखिए, तो एक तो यूटी है लद्दाख, उसके अलावा चार स्टेट हैं सिक्किम, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। तो टोटल की बात करेंगे पाँच, और अगर स्टेट और यूटी अलग अलग करें तो पाँच में से एक तो यूटी है और चार क्या हैं, स्टेट्स हैं। Next, what is the name of the border of China and India? तो चाइना और इंडिया की जो सीमा है उसका नाम क्या है? तो उसे नाम दिया गया, उसका नाम है मैकमोहन लाइन। नेक्स्ट है, चीन की राजधानी क्या है? तो चाइना की कैपिटल है फ्रेंड्स बीजिंग। अगला है, what is the name of China's currency? तो बेसिक क्वेश्चन देखिए, आप सभी जानते होंगे चाइना की करेंसी रेनमिनबी और युआन, तो दोनों ही चाइना की करेंसी है। Next, which river is known as China's mourning? किस नदी को चीन के शोक के रूप में जाना जाता है? तो रिवर कौन सी है? हुआंगहो रिवर। अगला question, Andaman Sea and South China Sea are connected by dash. तो अंडमान सागर और जो दक्षिण चीन सागर है ये किससे जुड़े हुए हैं? तो ये जुड़े हैं मलक्का स्ट्रेट से। Next, which of the following river is also known as Yarlung Tsangpo in Tibet region of China? किस नदी को चीन के तिब्बत क्षेत्र में यारलुंग सांगपो के नाम से भी जाना जाता है? तो कौन सी रिवर है? Answer Brahmaputra. Next question, which river is known as China's mourning? Okay, हमने कवर कर लिया वैसे, चलिए कोई बात नहीं। चाइना की, चीन के शोक के रूप में जाना जाता है हुआंगो रिवर को। अगला question, with which country does China share the longest border line? China का जो है सबसे लंबी सीमा रेखा किस देश के साथ लगती है? तो चाइना मंगोलिया के साथ में सबसे लंबी जो है सीमा रेखा साझा करता है।
अगला question, who built the huge wall of China? China की जो देखिए ह्यूज वॉल है, आप चाइना वॉल के नाम से भी उसको कहते हैं, तो जो सब इतनी लंबी जो वो दीवार है इसका निर्माण किसने करवाया था? तो उसका निर्माण किया गया था किन she Huang के द्वारा। अब कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं फ्रेंड्स, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये इंडिया के कुछ फेमस चैनल या फिर फेमस स्ट्रेट हैं जिनके बारे में हमें याद होना चाहिए। देखिए किस किस को ये कनेक्ट करते हैं, मतलब कौन कौन से क्षेत्र को विभाजित करते हैं उनके बारे में। जैसे कि एट डिग्री चैनल की बात करें तो जो आठ डिग्री चैनल है ये है मालदीव एंड मिनिकॉय के बीच। तो इस तरीके से याद रखेंगे कि किस किस के बीच में कौन कौन सा चैनल है, किसको सेपरेट कर रहा है। नाइन डिग्री चैनल जो है ये सेपरेट करता है मिनिकॉय को लक्षद्वीप से। उसके बाद सिक्स डिग्री चैनल ये क-, ये, अ, ग्रेट निकोबार को सुमात्रा जो इंडोनेशिया में है उसको जो है वो क्या करता है, विभाजित करता है। टेन डिग्री चैनल किस किस के बीच लोकेटेड है? अंडमान निकोबार के बीच। अंडमान में भी देखिए स्मॉल अंडमान और निकोबार में कार निकोबार, इनके बीच में है टेन डिग्री चैनल। उसके बाद आता है ग्रेट चैनल जो कि इंदिरा पॉइंट एंड इंडोनेशिया को जो है सेपरेट करता है। पाकिस्तान स्ट्रेट, इंडिया श्रीलंका, इसे देखिए पाकिस्तान स्ट्रेट इसको कहते हैं पाक स्ट्रेट, ठीक है। बेसिकली इसको पाक स्ट्रेट कहा जाता है। पाक से कई बार हम कंफ्यूज होके पाकिस्तान भी लगा लेते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा पाक स्ट्रेट जो है ये है इंडिया और श्रीलंका के बीच में। उसके बाद देखिए कोको चैनल जो कि अंडमान और कोको आइलैंड जो कि म्यांमार में है ये आइलैंड, इसको सेपरेट करता है। तो ये सभी जो चैनल हमने, अ, जो कवर किए हैं ये लिस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिल जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, हम बात करते हैं पाकिस्तान से रिलेटेड क्वेश्चंस की। तो सबसे पहला basic question, what is the length of border line of India Pakistan? Bharat Pakistan की जो सीमा रेखा है उसकी लंबाई कितनी है? 3323 kilometre. Second question, how many state duty of Pakistan are bordered? मतलब पाकिस्तान की जो सीमा है ना वो भारत के कितने राज्यों और कितने यूटी के साथ में लगती है? तो पाकिस्तान के साथ में सीमा लगती है टोटल पाँच की, जिसमें तीन स्टेट हैं, दो यूनियन टेरिटरीज हैं। तो दो यूनियन टेरिटरीज में है देखिए जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख, और तीन स्टेट कौन-कौन सी हैं? Gujarat, Punjab and Rajasthan. Next, what is the name of Pakistan and India border? Pakistan और भारत की सीमा का नाम क्या है? Answer Radcliffe line. Next, what is the name of Pakistan parliament? Pakistan की संसद का नाम क्या है? तो पार्लियामेंट का नाम है national assembly.
नेक्स्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान की कैपिटल, पाकिस्तान की कैपिटल है इस्लामाबाद और पाकिस्तान की करेंसी क्या है? तो याद रखेंगे पाकिस्तानी रुपया। Next, who used the word Pakistan for the first time? पहली बार पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किसने किया? आंसर चौधरी रहमत अली। इन्होंने सबसे पहली बार पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किया। अगला question, which of the following types are the boundaries between India and Pakistan and India and Bangladesh? तो भारत और पाकिस्तान और भारत और बांग्लादेश के बीच सीमाएं निम्नलिखित में से किस प्रकार की हैं? तो जो बाउंड्रीज हैं उन्हें कहते हैं सब सीक्वेंशियल लिमिट्स या अनुवर्ती सीमाएं। Next, when and where did the Muslim League pass Pakistan proposal? Muslim League ने पाकिस्तान का प्रस्ताव कब और कहाँ पारित किया था? तो 1940 में लाहौर में पाकिस्तान का जो प्रस्ताव था वो पारित किया गया था। Next question, which of the following is the author of the novel जिसका नाम है ट्रेन टू पाकिस्तान? तो ट्रेन टू पाकिस्तान जो नोवेल है इसके लेखक कौन है? राइट आंसर खुशवंत सिंह। अगला question, which of the following was the first president of Pakistan? Pakistan के पहले राष्ट्रपति कौन थे? राइट आंसर इस्कंदर मिर्ज़ा। ये पहले देखिए राष्ट्रपति थे और पहले प्राइम मिनिस्टर कौन थे पाकिस्तान के? आंसर है लियाकत अली खान। अब देखिए एक और हम लिस्ट यहाँ पे कवर करने वाले हैं कि इंडियन स्टेट्स के साथ में किस किस कंट्री का बॉर्डर शेयर होता है, इस तरीके से भी हम कवर करते हैं। तो देखिए पहला कौन सा स्टेट है? सिक्किम। सिक्किम जो स्टेट है इसके साथ में तीन जो कंट्रीज़ हैं वो लगती हैं, कौन-कौन सी? नेपाल, भूटान एंड चाइना। तो चलिए एक बार मैप भी देख लेते हैं। जैसे आप देखें तो सिक्किम, ये छोटा सा सिक्किम यहाँ लोकेटेड है। तो देखिए इधर नेपाल है, इधर भूटान है, इधर चाइना है, तो तीन कंट्रीज़ के साथ में इसका बॉर्डर लग रहा है। इसके बाद देखिए अरुणाचल प्रदेश भी तीन के साथ में इसका जो है वो कंट्री ये जो संलग्न होते हैं कौन-कौन सी हैं देखिए, चाइना, भूटान, म्यांमार। तो अरुणाचल प्रदेश है सबसे इधर ईस्ट में देखिए, इसके साथ एक तो भूटान शेयर कर रहा है अपना बॉर्डर, इधर से म्यांमार का लग रहा है, ऊपर है चाइना। ठीक है, तो तीन के साथ में अरुणाचल प्रदेश की सीमा लगती है। ऐसे ही देखिए नागालैंड जो है वो म्यांमार के साथ में बनाता है, मणिपुर भी म्यांमार के साथ लगता है। तो ये है देखिए नागालैंड, ये है मणिपुर, दोनों के दोनों सिर्फ और सिर्फ म्यांमार जिसे पहले बर्मा कहते थे उसके साथ में जो है वो संलग्न है। मिजोरम दो स्टेट के साथ, बांग्लादेश, म्यांमार। त्रिपुरा का सिर्फ बांग्लादेश के साथ में लगती है सीमा। मेघालय की सीमा बांग्लादेश के साथ लगती है। असम की सीमा लगती है भूटान और बांग्लादेश के साथ।
उसके बाद देखिए वेस्ट बंगाल, तीन स्टेट लगते हैं, बांग्लादेश, नेपाल और तीन कंट्रीज़ लगती हैं वेस्ट बंगाल से, बांग्लादेश, नेपाल और भूटान। तो ये है देखिए वेस्ट बंगाल, इधर तो बांग्लादेश लग रहा है, ये है भूटान देखिए, और इधर से नेपाल भी अपना बॉर्डर लगा रहा है वेस्ट बंगाल के साथ। बिहार सिर्फ एक कंट्री के साथ में अपना बॉर्डर शेयर करता है, नेपाल के साथ। तो ये है बिहार और ये है फ्रेंड्स नेपाल। उत्तर प्रदेश का भी नेपाल के साथ लगता है, उत्तराखंड का बॉर्डर लगता है नेपाल चाइना से, हिमाचल प्रदेश का बॉर्डर लगता है चाइना से, जम्मू कश्मीर यूटी जो है वो पाकिस्तान के साथ सिर्फ अपना बॉर्डर शेयर करती है। तो देखिए ये है पाकिस्तान और यहाँ आप देख सकते हैं ये है आपका जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी। पंजाब भी पाकिस्तान के साथ बॉर्डर लगाता है, राजस्थान और गुजरात भी सिर्फ पाकिस्तान के साथ में लगती हैं दोनों स्टेट्स। अब आते हैं लद्दाख, तो लद्दाख जो है वो चाइना, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, अफ़गानिस्तान के साथ वखान कॉरिडोर जो है ये लगता है। अब एक बार लद्दाख का देख लेते हैं मैप में, तो देखिए यही आ रहा है हमारा लद्दाख, ठीक है, ये है लद्दाख। तो पाकिस्तान के साथ में लग रहा है, देखिए इधर से चाइना से लग रहा है, ऊपर थोड़ा सा अगर देखें तो अफ़गानिस्तान के साथ भी लगता है लद्दाख का बॉर्डर। तो इस तरह से मैप को देख के अगर आप स्टडी करेंगे तो बहुत इजी होगा ये सब याद करना। चलिए अब अफगानिस्तान से रिलेटेड क्वेश्चन बात करते हैं। तो पहला बेसिक क्वेश्चन की टोटल बॉर्डर लेंथ कितनी है, 106 किलोमीटर। अफगानिस्तान के साथ भारत के कितने जो है वो यूनियन टेरिटरी के साथ बॉर्डर शेयर होता है। तो यहाँ सिर्फ और सिर्फ यूनियन टेरिटरी की बात हो रही है, इसलिए क्वेश्चन ध्यान से पढ़ें। अफगानिस्तान की सीमा भारत के एक केंद्र शासित प्रदेश से लगती है जो कि है Ladakh. Next, what is the length of the border line of Afghanistan Ladakh. तो जो एक लगता है ना, एक के साथ लगता है यूटी के साथ, तो कितना लद्दाख के साथ में बॉर्डर लगता है अफगानिस्तान का। तो अगर हम खाली अफगानिस्तान लद्दाख की बात करें तो ध्यान रखेंगे अफगानिस्तान लद्दाख की सीमा है 106 किलोमीटर की। टोटल नहीं है ये 106, हमने जो पहले भी स्टडी किया था तो अफगानिस्तान सिर्फ लद्दाख के साथ में 106 किलोमीटर बॉर्डर बनाता है। What is the name of parliament of Afghanistan. तो अफगानिस्तान की पार्लियामेंट का नाम क्या है, शोरा। और अफगानिस्तान जो लद्दाख के साथ सीमा बना रहा है वो टोटल ही है देखिए, क्योंकि अफगानिस्तान की एक ही जो है वो अफगानिस्तान एक ही बॉर्डर शेयर करता है लद्दाख के साथ सिर्फ, ठीक है। इंडिया के साथ जो बॉर्डर शेयर होता है ना अफगानिस्तान का, वो सिर्फ लद्दाख वाला ही है, तो वो एक ही है, कंफ्यूज नहीं होएगा बिल्कुल भी। 106 किलोमीटर। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, देखिए what is the name of the capital of Afghanistan. Afghanistan की कैपिटल क्या है, आंसर है काबुल। अगला question, what is the name of the currency of Afghanistan. तो अफगानिस्तान की करेंसी है अफगानी।
What is the name of the border of Afghanistan and India? तो अफगानिस्तान और भारत की जो सीमा है इसका नाम क्या है? Right answer Durand line. So ये तो हो गया अफगानिस्तान से की बात। अब बात करते हैं म्यांमार से related. What is the length of the boundary line of India Myanmar? तो भारत म्यांमार की जो सीमा रेखा है उसकी लंबाई है 1643 किलोमीटर। नेक्स्ट, म्यांमार जो है भारत के कितने स्टेट्स के साथ में म्यांमार की सीमा लगती है? तो टोटल चार स्टेट्स के साथ में म्यांमार के साथ भारत की सीमा लगती है। कौन-कौन से स्टेट्स हैं? अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड। अगला क्वेश्चन है, Myanmar has the longest international border with which of the following countries? Myanmar की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो सबसे लंबी किस देश के साथ में है? तो सबसे लंबी जो म्यांमार की सीमा है वो लगती है चीन के साथ। नेक्स्ट, म्यांमार की जो है नई कैपिटल क्या है? तो नई कैपिटल का नाम है नेपिदो। म्यांमार में मेन रिलीजन कौन सा है? यानी म्यांमार का प्रमुख धर्म है बुद्धिज्म यानी बौद्ध धर्म। अगला है which state of India share the longest border with Myanmar? अब म्यांमार के साथ देखिए भारत के जो स्टेट्स लगते हैं उनमें से सबसे लंबी सीमा किसके साथ लगती है? मिजोरम से। नेक्स्ट है म्यांमार की करेंसी क्या है? तो म्यांमार की करेंसी है कियात। अगला question, what is the name of the parliament of Myanmar? Myanmar की संसद का नाम क्या है? आंसर है पाइथू हिटावा हिटाव जो है वो ये म्यांमार की पार्लियामेंट है। अगला है what is the old name of Myanmar? Myanmar को पहले क्या कहा जाता था? म्यांमार का पुराना नाम है Burma. Myanmar has the longest border with which of the following country? तो म्यांमार का जो है वो सबसे लंबा इंटरनेशनल बॉर्डर लगता है चाइना से। अब बात करते हैं नेपाल से रिलेटेड क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है कि भारत और नेपाल का जो बॉर्डर लेंथ है वो कितनी है? तो टोटल सीमा की लंबाई है 1751 kilometre. Second question, how many states of India share the border with Nepal? Bharat के कितने राज्य नेपाल की सीमा से लगते हैं? तो टोटल हो गए पाँच। ठीक है, पाँच कौन कौन से हैं देखिए states, Uttarakhand, Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal and Sikkim. Next, what is the name of the border of India and Nepal? Bharat और म्यांमार की सीमा रेखा का नाम क्या है? तो उसे कहते हैं सुनौली। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the name of the capital of Nepal? Nepal की राजधानी क्या है? तो नेपाल की कैपिटल है फ्रेंड्स काठमांडू। और नेपाल की करेंसी क्या है? नेपाली रुपी।
Next, which state of India shares the longest border with Nepal? Bharat के किस राज्य की सीमा नेपाल के साथ सबसे लंबी लगती है? तो सबसे लंबी जो बॉर्डर है वो भारत का लगता है। भारत का कौन सा स्टेट है? Uttar Pradesh. Next, what is the name of the parliament of Nepal? तो नेपाल की संसद का नाम क्या है? नेशनल पंचायत या राष्ट्रीय panchayat. Next, which river forms the boundary between India and Nepal? Bharat और नेपाल के बीच कौन सी नदी है जो सीमा बनाती है? तो कौन सी रिवर है याद रखिएगा फ्रेंड्स, काली रिवर, जो कि इंडिया और नेपाल के बीच सीमा बनाती है। Next, in how many provinces has the country of Nepal been divided? Nepal देश को कितने प्रांतों में बांटा गया है? आंसर है हमारा seven. Next, apart from India, Pakistan and Sri Lanka, which other Asian country has rupee as its currency? देखिए भारत, पाकिस्तान और श्रीलंका, इनमें भी देखिए जो करेंसी है वो रुपी है। जैसे पाकिस्तान में पाकिस्तानी रुपी है, है ना, श्रीलंका में श्रीलंकन रुपी है। इनके अलावा कौन सी ऐसी कंट्री है जिसकी करेंसी रुपी यानी रुपया है? तो वो है नेपाल, क्योंकि यहाँ की करेंसी है Nepali rupee. Next question, what is the new height of Mount Everest, the world's highest peak, जो कि नेपाल में लोकेटेड है। ये दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है और अभी जब इसकी देखिए कुछ टाइम पहले दोबारा से मेज़र किया था तो इसकी लेंथ थोड़ी सी बढ़ी थी और टोटल कितनी है? Eight thousand eight hundred forty six point eight six metre. Point eight six metre की लंबाई बढ़ी थी, यानी और जो ज़्यादा हुई थी, तो इसलिए अब नई लेंथ याद रखिएगा, नई हाइट याद रखिएगा, eight thousand eight hundred forty eight point eight six metre. Next, in how many provinces, अच्छा ये हमने कवर कर लिया है, टोटल सात प्रांतों में बांटा गया है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है, which national park of Nepal is location of Valmiki national park of India? Nepal का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान भारत के वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान की अवस्थिति है? तो नेपाल का कौन सा है? चितवन नेशनल पार्क। अब आते हैं भूटान। तो भूटान में सबसे पहला क्वेश्चन वही है कि भारत और भूटान का जो बॉर्डर लेंथ है वो कितनी है, यानी सीमा की लंबाई है six ninety nine kilometre. Second question, Bhutan कितने स्टेट्स के साथ में, कितने इंडियन स्टेट के साथ में भूटान की सीमा साझा होती है, सीमा लगती है? तो भूटान की टोटल चार स्टेट्स के साथ में ये सीमा शेयर करता है। देखिए कौन कौन से state, Sikkim, West Bengal, Assam and Arunachal Pradesh. अगला question, which state of India shares the longest border with Bhutan? Bhutan के साथ में सबसे लंबी सीमा जो लगती है वो असम स्टेट की लगती है।
Next question, what percentage of Bhutan's area is covered by forest? Bhutan का कितना प्रतिशत क्षेत्र जो है ये फॉरेस्ट से कवर है? 72%। Next question, which of the following is the highest mountain in Bhutan? तो भूटान का जो सबसे ऊंचा पर्वत है उसका नाम है Gangkhar Puensum. Next, what is the name of the parliament of Bhutan? तो भूटान की संसद का नाम क्या है? सोंगदू। अगला क्वेश्चन है, what is the name of the capital of Bhutan? तो फ्रेंड्स भूटान की राजधानी का क्या नाम है? तो भूटान की कैपिटल है friends Thimphu. Next, what is the name of the currency of Bhutan? तो भूटान की करेंसी यानी मुद्रा क्या नाम क्या है? नगुलट्रम। अब बात करते हैं श्रीलंका। सबसे पहला question, what is the name of the border, यानी भारत और श्रीलंका के बीच जो सीमा है उसका नाम क्या है? तो आप याद रखेंगे जैसे हमारा ये इंडिया है और नीचे आप याद रखेंगे श्रीलंका है, तो उनके बीच का जो सीमा है ना वो है पाक स्ट्रेट। तो यहीं पे ही लोकेटेड है फ्रेंड्स पाक स्ट्रेट। तो याद रखें भारत श्रीलंका के साथ में वाटर बॉर्डर शेयर करता है, जलीय सीमा लगती है भारत की। अगला question, what is the name of the parliament of Sri Lanka? Sri Lanka की पार्लियामेंट का नाम क्या है? श्रीलंकन पार्लिमेथुआ। Next, when did Sri Lanka become independent? Sri Lanka कब स्वतंत्र हुआ? फोर्थ ऑफ फरवरी 1948 को श्रीलंका को स्वतंत्रता मिली। Next, which is the, which of the following is the highest peak of Sri Lanka? Sri Lanka की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? आंसर है पिदुरुल्लगला, ये जो है वो फ्रेंड श्रीलंका की हाईएस्ट पीक है। नेक्स्ट है, what is the name of the capital of Sri Lanka? Sri Lanka की देखिए दो कैपिटल है, एक है कोलंबो, दूसरी है श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे, इसलिए आंसर होगा option C. What is the name of the currency of Sri Lanka? So बात करें यहाँ पे श्रीलंका की मुद्रा का नाम क्या है, तो श्रीलंका की मुद्रा है Sri Lankan rupee. Next question, in which year Sri Lanka got independence? Sri Lanka को किस वर्ष स्वतंत्रता मिली? आंसर होगा फ्रेंड्स 1948। अगला question, what is the longest river of Sri Lanka? Sri Lanka की सबसे लंबी नदी कौन सी है? आंसर महावेली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the first Indian citizen to win the Sri Lankan Ratna award? Sri Lanka Ratna पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय नागरिक कौन है? Answer Narasimhan Ram.
Next question, how many provinces are there in Sri Lanka? तो श्रीलंका में कितने प्रांत हैं? तो श्रीलंका में है टोटल नौ प्रांत। अगला क्वेश्चन देखिए, which was the capital of first kingdom of Sri Lanka? Sri Lanka के पहले साम्राज्य, पहले जो है, जो पहला जो किंगडम था श्रीलंका का, उसकी राजधानी क्या थी? सही आंसर है Anuradhapura. Next, the descendant of Dutch and Portuguese colony in Sri Lankan are called. Sri Lanka में जो डच और पोर्तुगली यानी पुर्तगाली उपनिवेश के वंशज थे उनको क्या कहते थे? उनको कहा जाता था बर्द, बर्घर। अब नेक्स्ट आता है हमारा मालदीव। मालदीव के साथ भी देखिए वाटर बॉर्डर शेयर होता है भारत का। तो पहला क्वेश्चन क्या है, what is the capital of Maldives? Maldives की राजधानी क्या है? तो मालदीव की राजधानी है माली। अगला question, what is the name of the parliament of Maldives? Maldives की संसद का नाम क्या है? मजलिस। नेक्स्ट है, which channel separates India from Maldives? कौन सा चैनल भारत को मालदीव से अलग करता है? तो याद रखेंगे एट डिग्री चैनल। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है what is the name of the currency of Maldives? Maldives की मुद्रा क्या है? तो मालदीव की मुद्रा है मालदीवियन रुफिया। ठीक है, रुपया नहीं है, याद रखेंगे रुफिया है। Next, the island nation of Maldives, where is it located? जो मालदीव आइलैंड है ये कहाँ लोकेटेड है? तो फ्रेंड्स ये लोकेटेड है इंडियन ओशन यानी हिंद महासागर में। सो, यहाँ हमारे देखिए सारे ही क्वेश्चन जितने भी नेबरिंग कंट्रीज से जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी को हमने कवर कर लिया है। अब टेस्ट की बारी आती है तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, how many neighbouring countries are there in India? Total बताना है कि भारत की नेबरिंग कंट्री यानी पड़ोसी देश कितनी है। दूसरा क्वेश्चन है, which country has the longest border with India? Bharat के साथ किस देश की जो सीमा लगती है वो सबसे लंबी है? तो आप सभी इन दोनों क्वेश्चन के आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं फ्रेंड्स। और आज का ये इंपॉर्टेंट सेशन यहाँ कंप्लीट होता है। Thank you so much for watching this video.